Hello everyone and welcome back to UGC NET Mentor. I hope you all are doing well. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मौलाना आज़ाद national fellowship के बारे में। और गाइज, इस फेलोशिप को लेकर के कुछ प्रॉब्लम होगी है इस बार, इस साल, तो हम इसके बारे में फर्दर डिटेल में बात करेंगे। तो गाइज, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हो तो मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अपकमिंग वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। मैं इस चैनल पे आपको क्लासेस देता हूँ UGC NET की, और साथ ही मैं आपको किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज या किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर या एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी निकलती है तो उससे रिलेटेड अपडेट भी मैं आपको यहाँ पे देता रहता हूँ। सो गाइज, मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि अपकमिंग वीडियोज़ आपको मिलती रहें। सो गाइज, प्रॉब्लम इस बार ये हुई है कि पहले हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर कौन एलिजिबल है मौलाना आज़ाद national fellowship के लिए, उसके बाद हम बात करेंगे कि प्रॉब्लम हुई क्या है। तो यहाँ पर जो स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं इसके लिए वो कौन है? He, she should belong to one of the minority communities notified under the section 2C of the National Commission of this Act, viz Buddhist, Christian, Jain, Muslim, Sikh or Zoroastrian, that is known as Parsi. तो गाइज यहाँ पर ये लोग एलिजिबल होते हैं इस स्कॉलरशिप के लिए। सो गाइज, प्रॉब्लम यहाँ पर इस बार ये हुई है कि यहाँ पर अभी हम देख लेते हैं जो सेकंड पॉइंट में लिखा हुआ है, prior clearance of UGC NET और C S I C S I R U G C NET examination will be a prerequisite for award of Maulana Azad National Fellowship. तो यहाँ पर आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना होता है या फिर C S I R U G C NET exam को क्वालिफाई करना होता है फॉर गेटिंग this fellowship. तो ये जो फेलोशिप होती है वो मिलती किसको है? जो स्टूडेंट्स रेगुलर डिग्री कर रहे हैं, रेगुलर एमफिल कर रहे हैं या फिर पीएचडी कर रहे हैं, उन वो लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर उनको ही ये स्कॉलरशिप मिलती है। तो गाइस, इस बार हुआ क्या कि जो यूजीसी है उन्होंने इसको इम्प्लीमेंट, यानी कि इस फेलोशिप को इम्प्लीमेंट करने के लिए एनटीए को बोला कि आप इसको इम्प्लीमेंट कीजिए और आपको ही यहाँ पर नंबर ऑफ कैंडिडेट्स देखने की कौन कौन सिलेक्टेड होगा। तो इसका इसका प्रोसेस क्या होता है, I mean कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है और इस इस, इस फेलोशिप के अंदर कौन सिलेक्टेड होता है। तो इसका प्रोसेस मैंने काफ़ी रिसर्च किया तो मुझे पता चला कि इसका जो प्रोसेस है 2020 से, फ्रॉम 2020 ऑनवर्ड्स, अब यहाँ पर क्या हो गया है समझ लेते हैं। The students aspiring to obtain benefits under MANF need to qualify UGC NET CSIR examination. मतलब अब आपको JRF होना जरूरी नहीं है, अगर आपने UGC NET भी क्वालिफाई किया तो भी आपको स्कॉलरशिप अब मिल सकती है। There will be no application, separate application required for for the fellowship. आपको कोई सेपरेटली अप्लाई नहीं करना है इस फेलोशिप के लिए, अगर आपने UGC NET exam दिया है तो ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा। The selection for the fellowship will be directly be made on the basis of merit list of UGC NET CSIR NET examination. अगर आपने इस एग्जामिनेशन को दिया है UGC NET या फिर CSIR NET, तो वहाँ पे जो मेरिट लिस्ट बनती है, यानी कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जितने होंगे उन वो उसमें जो जिन बच्चों ने टॉप किया है उस लिस्ट में उनको ही ये स्कॉलरशिप मिलती है। Thus the students are required to apply for UGC NET और CSIR NET examination online through the official website NTA। और आपको पता है कि दो बार एग्जाम होता है, जून एंड दिसंबर में। तो गाइज इस बार हुआ क्या है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि ऑलरेडी जिनको स्कॉलरशिप मिल रही थी उसका नाम भी एनटीए ने दे दिया है कि इनको भी स्कॉलरशिप मिलनी चाहिए। लेकिन गाइस उनको तो ऑलरेडी स्कॉलरशिप मिल रही थी। सपोज करो एक केस लेते हैं कि मेरा फ्रेंड है जो पीएचडी परस्यू कर रहा है, वो माइनॉरिटी कैटेगरी में आता है, ठीक है, तो उसको ऑलरेडी स्कॉलरशिप मिल रही है बिकॉज उसने किसी और ईयर में पीएचडी में एडमिशन लिया था और नेट का एग्जाम दिया था, तो उसको ऑलरेडी मिल रही है। अब उसने एग्जाम इसलिए दिया था इस बार कि उसका JRF क्वालिफाई हो जाए, लेकिन JRF दोबारा से नहीं हुआ, या सपोज करो हो गया या नहीं हुआ, जो भी केस है, तो उसका लिस्ट में नाम है, मेरिट लिस्ट में उसका नाम होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या किया कि एनटीए ने जितने भी स्टूडेंट्स ने स्कोर अच्छा किया है उनका नाम दे दिया कि आप लोग एलिजिबल हैं MANF के लिए, ठीक है, इस फेलोशिप के लिए आप लोग एलिजिबल हैं। लेकिन उनको तो ऑलरेडी स्कॉलरशिप मिल रही थी कहीं से, तो प्रॉब्लम ये हो गई कि एक सिंगल स्टूडेंट को दो दो बार एलिजिबिलिटी दिखा दी और जिन स्टूडेंट्स को का नाम आना चाहिए था, मतलब उस लिस्ट में, उस मेरिट लिस्ट में जिन स्टूडेंट्स का नाम नीचे था उनका नाम नहीं आ पाया बिकॉज ऑलरेडी लोग जो है वो सिलेक्टेड हो चुके हैं। अब यहाँ पर जो सिलेक्शन है वो लिमिटेड है, ओनली वन थाउजेंड स्टूडेंट्स ही सिलेक्ट होते हैं इसके लिए। मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा mode of selection of number of slots, कितने स्टूडेंट्स को सिलेक्शन किया जाएगा। So the total number of slots for fellowship to be awarded under the scheme is one thousand per year. और आपको पता है साल में दो बार एग्जाम होते हैं, ठीक है। सो ट्वाइस इन ईयर, इसका मतलब ये होगा कि एक बार में 500 स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होगा जिसके अंदर दोनों इंक्लूडेड है, लाइक नेट JRF जो कि यूजीसी वाला है और सीएसआईआर वाला जो नेट होता है वो भी इंक्लूडेड है। तो इसमें अराउंड 250 जो है वो C S I C S I R वालों के लिए है और जो बाकी 750 बचेंगे 1000 में से वो हो जाएगा UGC NET वालों का स्कॉलरशिप, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरीके से सिलेक्शन होता है, मतलब जो नंबर ऑफ लिमिटेड स्टूडेंट्स ही लिए जाते हैं यहाँ पर ओनली 1000 लिए जाएंगे एक साल में, पूरे ईयर में 1000 लिए लिए जाएंगे। तो यहाँ पर हर किसी को स्कॉलरशिप मिलनी नहीं है, मतलब उस मेरिट लिस्ट में जो टॉप करेगा उसी को मिलनी है। अब टॉप जिसने किया है उसको तो ऑलरेडी स्कॉलरशिप मिल रही थी, तो ये प्रॉब्लम हो गई इस साल। और इस बार मैंने एनटीए में कॉल किया और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी एनटीए में कॉल किया है। तो एनटीए ने बोला है कि अगर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ज़्यादा हैं जिनको ऐसी प्रॉब्लम फेस हो रही है तो हम कुछ करेंगे, अदरवाइज जैसा चल रहा है वैसा चलता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, आपको इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताना है कि अगर आप इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, आई मीन आपकी अच्छी खासी परसेंटेज आई है, आपने अच्छा स्कोर किया था UGC NET में या JRF में और फिर भी आपका नाम नहीं आया है MANF वाली कैटेगरी में, सो आपको यहाँ पर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताना है। गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि कहाँ पर आप चेक करेंगे इसके लिए अपनी लिस्ट। तो यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपका, आपको स्कॉलरशिप मिली है या नहीं मिली है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको इस वाली वेबसाइट पे विजिट करना है और आप यहाँ पे चेक करेंगे इस वाले सेक्शन में, तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा इस कैटेगरी में। यहाँ पे आपको इस वाले पीडीएफ, इस वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपकी पीडीएफ खुल के आ जाएगी और जब भी आप पीडीएफ ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपको विजिबल हो जाएगा दैट कितने स्टूडेंट्स को यहाँ पर जो है स्कॉलरशिप मिली है। तो यहाँ पे आपको अपनी स्कॉलरशिप चेक करनी है इस लिस्ट में। अगर आपका नाम नहीं है, आपने अच्छा स्कोर किया था, तो आपको इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है कि आपका नाम क्या है और, और आपका मोबाइल नंबर, ताकि हम एनटीए को फॉरवर्ड कर सकें कि इतने सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रही है, तो आप लोग प्लीज़ इसके लिए कुछ कीजिए।
और फर्दर आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि वहाँ तक पहुँच जाए। मेरी वीडियोस जो है बहुत सारे लोग देखते हैं, कई बार एनटीए के एम्प्लॉयज़ भी देखते हैं, यूजीसी के एम्प्लॉयज़ भी मेरी वीडियोस ने देखा, एक दो बार कमेंट किया है कि आप अच्छा कर रहे हैं, बच्चों की हेल्प हो रही है। तो गाइज अगर आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे तो डेफिनेटली वीडियो वहाँ तक पहुँचेगी, कोई ना कोई देखेगा तो डेफिनेटली इसके लिए वर्क करेंगे। सो गाइज मेरा पर्पज़ यही था इस वीडियो को बनाने का कि आपको बताया जाए कि प्रॉब्लम क्या चल रही है और यहाँ पर कौन-कौन एलिजिबल है और क्या इसको फर्दर कैसे सॉल्व किया जा सकता है। सो गाइज यहाँ पर एक चीज़ और बता दूं मैं किसके लिए कौन-कौन एलिजिबल है। आई मीन आप किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेंगे तो आपको ये ये वाली स्कॉलरशिप मिलेगी। तो यहाँ पे आपको, आपको दिख रहा होगा scheme cover all the universities institutions recognised by the university grant commission as under. अब यहाँ पर अब चार कैटेगरी बनाई गई हैं। यहाँ पर अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में हैं तो आप MANF के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सपोज करो अगर आपने NET क्वालिफाई किया और आपको स्कॉलरशिप में आपका नाम भी आ चुका है तो आपको इसमें से किसी कैटेगरी में एडमिशन लेना होगा तो ही आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल होंगे। तो यहाँ पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो या फिर स्टेट यूनिवर्सिटी हो तो आप एलिजिबल हो। डीम्ड यूनिवर्सिटी है जो कि इस सेक्शन के अंडर है तो भी आप एलिजिबल हो। Institution fully funded by the state central government तो भी आप एलिजिबल हो। और institutions of national importance as notified the ministry of human resource development, इस वा, इस वाले लिंक पे आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन सी उसके अंदर यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस आते हैं, तो, तो भी आप एलिजिबल हो। इन चार कैटेगरी के अलावा अगर आप किसी दूसरी कॉलेज किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में आप ले लेते हो एडमिशन तो आप एलिजिबल नहीं होगे। तो इस बात का याद रखना कि अगर आपका नाम है इस कैटेगरी में MANF वाले मौलाना आज़ाद इस फेलोशिप के अंदर अगर आपका नाम आ चुका है तो आपको ध्यान में रखना है कि आप इसी, इसी इनमें से किसी कॉलेज या किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लें ताकि आपको ये वाली जो फेलोशिप है वो मिलने, मिलनी स्टार्ट हो जाए, ठीक है। सो गाइस फर्दर कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो आप इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और फर्दर आपको मैंने बता दिया कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है, जितना आप शेयर करेंगे उतना जल्दी ये बात पहुंचेगी एनटीए तक और वो कुछ करेंगे इसके लिए जिन स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है। और गाइस आपको करना क्या है, अगर आप, आप भी इस प्रॉब्लम को फेस करें तो एटलीस्ट आपको इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में बताना है कि आप इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, आपकी अच्छी परसेंटेज अच्छे मार्क्स हैं फिर भी आपका नाम नहीं आया है, ठीक है। और फर्दर आपको अपना नाम और मोबाइल नंबर यहाँ पर कमेंट करके बताना है, ठीक है गाइस। तो आज की वीडियो में इतना ही, कल से हम क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, एट पी एम पे आपको क्लास मिल जाएगी। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching UGC NET mentor. Thank you so much.